पठान बॉक्स ओफिस पर थमने का नाम नहीं ले रही है ज्यादातर फिल्मों के केस में ऐसा होता है कि रिलीज होने की कुछ दिन तक खुब भला मचता है लेकिन फिर समय के साथ माहौल ठंडा बढ़ने लगता है पठान के केस में ऐसा होता नहीं लग रहा फिल्म को रिलीज हुए 12 दिन हो चुके हैं आज 13 दिन है फिल्म को अपने पहले 12 दिनों में करीब 2 करोड 62 लाग का फुटफॉल मिला है फुटफॉल क्या होता है? फुटफॉल यानि फिल्म की कितनी टिकेट बिकी? उसे कितने लोगों ने देखा? वॉक्स ओफिस वर्ल्ड वाइड के मुताबिक 5 फरवरी तक पठान की 2 करोड 62 लाग टिकेटे बिकी रिपोर्ट के मुताबिक पठान की रोज कितनी टिकेटे बिकी उसका हिसाब बताते हैं पहले दिन 33,1,000 दूसरे दिन 40,62,000 तीसरे दिन 23,58,000 चौते दिन 30,05,000 पांचवे दिन 34,05,000 छटे दिन 15,25,000 साथवे दिन 13,05,000 आटवे दिन 11,25,000 नौवे दिन 9,64,000 दसवे दिन 8,26,000 ग्यारवे दिन 13,03,000 बारवे दिन 18,01,000 फिल्म के हिंदी वर्जिन को 2 करोड 54,00,000 का फुटफॉल मिला दूसरी भाशाओं के वर्जिन को मिला लें तो ये नमबर 2 करोड 62,00,000 तक जाता है पठान की टिक्टें भले ही धड़ा धड़ बिक रही है मगर टॉप पर पहुँचने का सफर अभी बहुत लंबा है पठान को बचाने वाले सल्मान खारन की फिल्म वहां कई सालों से कमजा जमाए बैठी है इंडिया में फुटफॉल के मामले में कौन सी फिल्म है सबसे उपर है उनमें से टॉप पांच के बारे में बताते हैं बॉक्स ओफिस इंडिया के मताबिक हम आपके हैं कौन 7 करोड 49 लाग बाहुबली 2 5 करोड 25 लाग गदर 5 करोड 5 लाग दिलवाले दुलहनिया ले जाएंगे 4 करोड 89 लाग जा हिंदुस्तानी 4 करोड 9 लाग फुटफॉल्स को लेकर शोर भले ही मच रहा है लेकिन उनके साथ एक खेल है उन पर पूरी तरह भरोसा नहीं किया जा सकता फुटफॉल्स को लेकर एक पुरानी रिपोर्ट के लिए हमारे साथ ही श्वैतांक ने ट्रेड अनालिस्ट कोमल नहटा से बात की थी उन्होंने बताया था आज तक ऐसी कोई संस्था नहीं बनी जिसने विकी टिक्टो का रिकॉर्ड रखा हो वो एकलोती चीज है जिससे फुटफॉल्स का अंदाजा लगाया जा सकता है इससे फुटफॉल्स से जुड़े जो भी आंकड़े आपको बताय जा रहे हैं उन पर भरोसा नहीं किया जा सकता यही वज़े है कि ज्यादातर मौकों पर फिल्मों की कमाई गिनी जाती है क्योंकि उसके अनुमानित आंकड़े तक पहुचना मुश्किल नहीं है मुश्किल काम यह पता करने में है कि किस फिल्म की कितनी टिकटें भी की या उसे सिनेमा घरों में कितने लोगों ने देखा नहीं हुगा रिमा आप देख रहे हैं ललन टॉप सिनेमा शुक्रिया